Hi everyone, this is Archana Mayanandan. काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को बहुत सारे क्वेश्चंस हैं उनके पास कि बहुत सारे डाउट्स हैं उनके पास एक्चुअली कि करना कैसे है ये जो बीएसएससी का एग्ज़ाम है, कौन-कौन से बुक्स फॉलो करने हैं, क्या हमारी STRATEGY होनी चाहिए, क्या प्रिपरेशन करने का जो तरीका है वो हमारा सही है या नहीं है, उसको चेक कैसे करें, और last but not the least कि कौन-कौन से टॉपिक्स को प्रिपेयर करना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा हमारे एग्जामिनेशंस में। सो गाइज, इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ वो सारी चीज़ें, सारी स्ट्रैटेजीज जो आपके BSSC CGL exam को Qualify करने के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। ना सिर्फ हम स्ट्रैटेजीज फॉलो करेंगे, साथ ही साथ हम इस वीडियो में ये भी देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमें प्रिपरेशन के दौरान निगलेक्ट करनी है, उन सब चीज़ों पे फोकस नहीं करना है। रैदर देन कि मैं 10 वीडियोस बनाऊं, मैंने 2 वीडियोस में ये सारी के सारी जो इन्फॉर्मेशंस हैं बीएसएससी रिलेटेड वो सब कुछ मैंने इसमें इंक्लूड कर दिया है। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना syllabus, previous year questions definitely मैं इस वीडियो के बाद आपके लिए लेके आने वाली हूँ। So one by one syllabus देख लेते हैं, सब्जेक्ट वाइज सिलेबस देख लेते हैं, सारे के सारे टॉपिक्स देख लेते हैं। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, ज़्यादा लंबा खींचने से कोई भी मतलब बनता नहीं है। सबसे पहले हम कवर करने वाले हैं रीजनिंग का। तो रीजनिंग का जैसा कि हमने अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था, अगर आपने नहीं देखा होगा तो उस वीडियो को जाकर देखिए। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपसे शेयर किया था कि they will ask you 50 questions from reasoning and that is verbal भी होगा एंड नॉन वर्बल भी होगा। अब बहुत सारे डाउट्स होते हैं आपके मन में कि वर्बल में क्या-क्या आता है, नॉन वर्बल में क्या-क्या आता है। तो जो डायग्राम रिलेटेड जो इमेजेस होते हैं उनको आप नॉन वर्बल रीजनिंग बोल सकते हैं। इसकी आर एस अग्रवाल की बुक काफ़ी फेमस है। खैर, ये जो सोर्स है ना गाइज, ये मैं लास्ट में आपको बताने वाली हूँ। मैं इस वीडियो में सारी चीज़ें एक साथ इंक्लूड नहीं करूँगी, topic wise, point wise, step by step हम इस वीडियो में सारी चीज़ें देखने वाले हैं। और यहाँ पे मैं सिलेबस की बात करूँ तो 2015 में एंड 2010 में जो जिस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जो जो टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है वो तो हमने इसमें इंक्लूड किया ही है, साथ ही साथ उससे रिलेटेड टॉपिक जहाँ से क्वेश्चंस आने की संभावना है, प्रबल चांसेस है, वो भी सारे टॉपिक्स यहाँ पे आपको देख लेने हैं। क्योंकि मैंने आपको बताया है कि बीपीएससी ने अपना ट्रेंड चेंज किया है, तो किसी भी आ, किसी भी तरीके से आप अपने दिमाग को इस चीज़ के लिए रेडी कर लीजिए कि आपको 2015 एंड 2010 के सिलेबस को ही कंप्लीट नहीं करना है। हमारा जो तरीका होना चाहिए, हमारा जो प्रिपरेशन STRATEGY होना चाहिए, वो इस बेसिस पे होना चाहिए कि कहीं से भी कितना भी क्वेश्चन आ जाए वो हम वहाँ पे सॉल्व करने के लिए रेडी बैठे हैं। सो, सबसे पहला टॉपिक है सिटिंग अरेंजमेंट। क्या है, कैसे है, वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में हम आपसे डिस्कस करेंगे। फिलहाल जो टॉपिक का नाम है वो मैं आपको बता रही हूँ। तो सिटिंग अरेंजमेंट से they will ask you question. Number series आप सबको पता है, blood relation, coding decoding, Venn diagram, clock से क्वेश्चंस रहते ही रहते हैं, सीरीज, एनालॉगी और क्लासिफिकेशन से क्वेश्चंस रहते ही हैं। अब ये सीरीज में आपको नंबर सीरीज भी हो सकते हैं एंड अल्फाबेटिकल सीरीज भी हो सकते हैं। फिर आपके पास आता है decision making, right. Decision making के बाद जो आपका इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये है पजल। आपने अगर बैंकिंग की तैयारी कर रखी है तो आपके लिए मैथ्स और रीजनिंग तो काफ़ी इजी रहने वाला है गाइस, इसमें आपको प्रॉब्लम ही नहीं होगा। आपको प्रिपेयर करना है science and GK current affairs, ये सारी चीज़ें। लेकिन अगर आपने कुछ भी नहीं किया है, don't worry, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताने वाली हूँ कि कैसे क्या करना है, हमारा सोर्स क्या होना चाहिए। पजल में यहाँ पे नंबर बेस्ड पजल्स भी हो सकते हैं, रैंकिंग बेस्ड भी हो सकते हैं, floor based puzzle they will ask, और किसी भी टाइप का पजल वो बना सकते हैं, इंक्लूडिंग आपका जो सिटिंग अरेंजमेंट है वो भी आपका एक काइंड का पजल ही है। फिर आती है बात इनइक्वालिटीज़ की। बैंकिंग में इससे फाइव टू थ्री क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने रहेंगे ये आयोग पे डिसाइड करता है, डिपेंड करता है। फिर डायरेक्शन में आपसे पूछा जाता है, सिंपल एक दो तीन लाइन के क्वेश्चंस होते हैं, उसके बेसिस पे आपका डायरेक्शन टेस्ट लिया जाता है। लेकिन एक और भी आजकल नया ट्रेंड है जिसमें डायरेक्शन से रिलेटेड पजल होता है, वो भी आपको सॉल्व करना पड़ सकता है। रैंकिंग से क्वेश्चंस they will ask और मिसिंग कैरेक्टर्स, मिसिंग नंबर से डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस वो फॉर्म करेंगे। नेक्स्ट हमने पजल, रीजनिंग, ये सारी चीज़ें तो हमने देख ली जिससे 50 मार्क्स से क्वेश्चन आने वाले हैं। फिर जो मेजर पार्ट है हमारा जिससे 50 मार्क्स से क्वेश्चंस आते हैं ये क्या है, तो ये है जनरल नॉलेज। अब जनरल नॉलेज में सारी की सारी चीज़ें हैं, इसमें पॉलिटी भी है, हिस्ट्री भी है, ज्योग्राफी भी है, करंट अफेयर्स भी है, बिहार स्पेसिफिक भी है। तो कहाँ से क्या-क्या पढ़ना है ये हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो पॉलिटी सेक्शन में क्या पढ़ना है, वैसे तो पॉलिटी का मैंने जो तीन वीडियो कंप्लीट किया है वो वीडियोस आप देख लीजिए।
और सारे के सारे articles, amendment, schedules and parts उसमें हमने कवर किए हैं। उतना पॉलिटी आपके लिए काफ़ी है। टाइम टू टाइम फिर भी मैं आपको रिवीजन करवाती रहूँगी और रोज़ के हंड्रेड टू फिफ्टी क्वेश्चंस जो होते हैं वो मैं आपसे शेयर करती रहूँगी, जिसमें सारे के सारे सब्जेक्ट इंक्लूडेड होंगे। तो पॉलिटी में वो तीन वीडियोस आप कंप्लीट कर लीजिए और आपके लिए लोकसभा और राज्यसभा पढ़ना जरूरी है, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ से आपको पिछले दो साल में, दो साल के उस एग्जाम में बीएसएससी से रिलेटेड एग्जाम्स में आपसे पूछा गया है। फिर प्रेसिडेंट, गवर्नर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो है यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिला है। फिर article, amendment, schedules and parts, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये सारी चीज़ें जो है ना ये हम कंप्लीट कर चुके हैं। Municipalities and panchayat you need to cover also, and election commission don't forget to cover. Okay, ये आपका पॉलिटी का सेक्शन हो गया। अब मुझसे ये बिल्कुल भी मत पूछना आप कि पॉलिटी में कितने क्वेश्चंस आएंगे। मैं 2015 और 2010 इन दोनों का आपको शेयर कर चुकी हूँ और मैंने साथ में ये भी आपको बोला है कि ये बिल्कुल भी आप नहीं सोच सकते कि कितने क्वेश्चंस कौन से सब्जेक्ट से पूछा जाएगा जनरल नॉलेज में। वो पूरी की पूरी तरीके से बीएसएससी पे डिपेंड करता है, आयोग पे निर्भर करता है। ये हम बैठे-बैठे डिसाइड नहीं कर सकते हैं। हमारी प्रिपरेशन, हमारी पकड़ जो है ना वो पूरी होनी चाहिए बस, राइट। अब यहाँ पे देख लेते हैं ज्योग्राफी में। ज्योग्राफी में क्या-क्या पढ़ना है। मैं क्या-क्या पढ़ना है वो तो मैं आपको बताऊंगी ही, साथ में पहले ये देख लीजिए कि किस-किस टाइप, किस-किस टॉपिक से क्वेश्चन दो साल में बनाए गए। तो यहाँ पे सॉइल से क्वेश्चन पूछे गए, माउंटेन से और डैम से क्वेश्चन पूछे गए और वाटरफॉल्स, वोल्केनोज एंड लेक्स, ये आपको क्वेश्चंस तो पूछा ही गया यहाँ से। फिर एनवायरनमेंट से रिलेटेड चीज़ें आपके लिए ज़रूरी हो जाती हैं एंड सेंसस। तो जो हमारा एनालिसिस है उसके हिसाब से सिर्फ और सिर्फ 2011 का देखने की ज़रूरत नहीं है गाइस, 2001 का भी देख के जाना, राइट। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि 2011 से तो पूछ ही लेते हैं, साथ ही साथ 2001 से भी पूछ लेते हैं, तो हमें क्यों छोड़ना यार, आधे से एक घंटे लगता है, हम इसको दोनों को रिवाइज करके चले जाएंगे, इसमें तो कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। कम से कम एक दो मार्क्स के क्वेश्चंस के लिए भी हम इतना तो मेहनत कर ही सकते हैं। फिर आती है बात सन से रिलेटेड क्वेश्चंस, मून से रिलेटेड क्वेश्चंस, अर्थ से रिलेटेड क्वेश्चंस, जो हमारे प्लैनेट्स हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन, जो आपका आपसे पूछा जाता है, आयनोस्फीयर क्या होता है, ट्रोपोस्फीयर क्या होता है, इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। होल यूनिवर्स के क्वेश्चंस जो हैं ये आपसे पूछे जाते हैं। तो मैं ज्योग्राफी का मैंने एक शॉर्ट नोट्स बनाया है, हैंड रिटन नोट्स है, तो उस हैंड रिटन नोट्स में मैं ये सारी चीज़ें वन बाय वन आपसे डिस्कस करने वाली हूँ।
तो सिर्फ इंडियन ज्योग्राफी हमारे लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंडियन के साथ साथ वर्ल्ड ज्योग्राफी भी इम्पॉर्टेंट है, जो कि हम उस नोट्स में प्रिपेयर कर लेंगे। उसके बाद है हमारा हिस्ट्री। अब हिस्ट्री में मैं सबसे पहले बात करना चाहूँगी मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में, जिसमें आपको 1857 से लेके 1947 तक के जो भी घटनाक्रम है वो सारी की सारी चीज़ें आपको डेट्स, इवेंट्स, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़, कब क्या हुआ सीक्वेंस वाइज, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो हमने मॉडर्न हिस्ट्री का वो वीडियो प्रिपेयर कर लिया है जिसमें हमने जो नोट्स बनाया है उसका सोर्स क्या-क्या है। उसका सोर्स है लूसेंट, उसका सोर्स है क्राउन पब्लिकेशन की बुक एंड स्पेक्ट्रम 2। ये तीनों सोर्स मिला के मैंने वो नोट्स प्रिपेयर किया है और उससे बाहर कहीं भी कुछ भी क्वेश्चन आपसे पूछा नहीं जाना है। ट्रस्ट मी, आप ये मेरे ऊपर पूरी तरीके से छोड़ सकते हैं। फिर आता है इम्पॉर्टेंट डेट्स एंड इवेंट्स आपको याद होने चाहिए, जैसे चौरी चौरा कांड कब हुआ, भगत सिंह को फांसी की सज़ा कब दी गई, एच एस आर ए का फॉर्मेशन कब हुआ, एच आर ए का फॉर्मेशन कब हुआ, लाला लाजपत राय की मृत्यु कभी हुई, साइमन कमीशन कभी भारत आया। तो ये सारी चीज़ें आ गई इंपॉर्टेंट डेट्स एंड इवेंट्स में। इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाने हैं। फिर बात आती है न्यूज़पेपर की, जर्नल्स की एंड स्लोगन्स की। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आईएनसी से रिलेटेड क्वेश्चंस तो डेफिनेटली आपसे पूछे जाते हैं और ये वीडियो ऑलरेडी हमने कवर कर रखा है, ये सारे वीडियोस हमने कवर कर रखा है, राइट। इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें आपको आगे बताना चाहूँगी। फिलहाल आप इतना ही जान लीजिए कि इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस और जो फाउंडर्स होते हैं उस एसोसिएशंस के, वो आपसे पूछा जाता है। गांधी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और बुक एंड ऑथर्स जो है वहाँ से क्वेश्चंस आपके बनाए जाते हैं। तो ये मॉडर्न हिस्ट्री हमने देख लिया। अब आते हैं एंशिएंट एंड मिडिवल की ओर। तो एंशिएंट एंड मिडिवल में जैन धर्म, बौद्ध धर्म हमें पूरी तरीके से देख लेना है। इनके जो क्या-क्या, अ, अ, कौन-कौन सी संगीति कहाँ हुई थी, किसके टाइम में हुई थी, किसने लीड किया था, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। डायनेस्टीज़ आपको सारी की सारी देखनी है, स्पेशली आपको मुगल, मगध एंड दिल्ली सल्तनत ये आपको तो देख के ही जाना है और शुंग डायनेस्टी आपको देख के जाना है। फिर आती है बात सिंधु सभ्यता की, हड़प्पा सभ्यता की, राइट, ये आपको देख के जाना है। फिर जितने भी ट्रैवलर्स जो हैं ऑल ओवर वर्ल्ड से जो हमारे इंडिया में आए, उन्होंने क्या बुक लिखा, किसके बारे में क्या कहा, ये सारी चीज़ें आपको एंशिएंट मिडिवल में पूछी जानी है। मॉन्यूमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस डेफिनेटली पूछेंगे वो लोग, पेंटिंग से, डांस फॉर्म से और मंदिर से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछा जाना है।
हिस्ट्री हमने पूरा देख लिया, उसके बाद हमने ज्योग्राफी देख लिया है एंड साथ ही साथ हमने कौन सा टॉपिक कवर किया है गाइस, तो रीजनिंग कवर किया है। अब इन सब चीज़ों के बाद
बात आती है बिहार स्पेशल आपने देखा है कि।
की, जिससे आपसे तीन क्वेश्चंस बनाए गए हैं दोनों साल में। जस्ट अ मिनट, मेरा I think मुझे सिस्टम चार्ज में लगाने की ज़रूरत है, वेट। ओके, सो अब यहाँ पे हम देख लेते हैं बिहार स्पेशल, जिससे तीन तीन क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभी तक 2015 में भी और 2010 में भी। तो जो इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज़ है ना बिहार से रिलेटेड, वेदर फीमेल हो मेल हो कोई मतलब नहीं बनता है, वो इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज़ आपके लिए कवर होना ज़रूरी है। अब कौन-कौन सा आंदोलन हुआ, स्वतंत्रता संग्राम कैसे हुआ, वहाँ से रिलेट करना है आपको बिहार से, और बिहार से रिलेट करके वहाँ से कौन-कौन से इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज़ हैं, डेट्स क्या हैं, पहले कहाँ शुरुआत हुई, क्या निकल कर आया, कितने लोग मारे गए, ये सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। फिर सॉइल से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये आपका वैसे तो ज्योग्राफी पार्ट है तो बिहार ज्योग्राफी में आप इसको काउंट कर सकते हैं। और रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ जो है बिहार से रिलेटेड वो, फिर Bihar polity, census, history, geography, यहाँ से क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। भले ही मान लिया कि तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, लेकिन आप ये सोच के नहीं जा सकते कि इस साल भी आपसे तीन क्वेश्चन ही पूछा जा सकता है, हो सकता है कि दस क्वेश्चन आपसे वो पूछ ले। तो बिहार स्पेशल वीडियो हमने दो वीडियो कवर किया है, उसमें ये सारी चीज़ें आप रिवाइज कर सकते हैं। साथ ही साथ क्वेश्चंस तो हम रिवीजन डेफिनेटली करने ही वाले हैं। तो गाइज मुझे ऐसा लगता है कि इस एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के साथ साथ हम इस तरीके से वीडियोस लेकर चलेंगे कि 68 बीपीएससी का भी प्रिपरेशन हमारी बहुत अच्छी हो जाए। फिर इकोनॉमी पार्ट से हम देखते हैं कि क्या-क्या पॉइंट्स हमारे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। तो ये है प्लानिंग कमीशन से रिलेटेड क्वेश्चंस तो पूछा ही जाता है, जैसे गाडगिल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, फिर टर्म हॉलीडे क्या है, कौन सा ईयर था, इस टाइप के क्वेश्चंस तो आपसे पूछे ही जाते हैं। किस साल टारगेट, कौन से फाइव ईयर प्लान में टारगेट कम हुआ, कौन से फाइव ईयर प्लान में टारगेट ज़्यादा हुआ, इंदिरा गांधी के टाइम में कौन सा था, जवाहरलाल नेहरू के टाइम में कौन सा था। तो इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस, इस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे पूछे जाते हैं। एमएनसी से रिलेटेड महारत्न कंपनी, मिनी रत्न कंपनीज जो हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। पॉवर्टी से रिलेटेड, गरीबी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। शहरीकरण और जो गाँव से रिलेटेड क्वेश्चंस बन सकते हैं वो तो इम्पॉर्टेंट हैं ही, और साथ ही साथ जो इम्पॉर्टेंट है आपका वो है कि जो जीडीपी, जीएनपी से रिलेटेड, डोमेस्टिक प्रोडक्ट से रिलेटेड जो भी इम्पॉर्टेंट फार्मूलाज होते हैं ना इकोनॉमी में, वो क्वेश्चंस आपके लिए इम्पॉर्टेंट होते हैं। साथ ही साथ इंडेक्सेस आप इसको रिवाइज करेंगे जो आपका करंट अफेयर्स है वहाँ से रिलेट करके। ऐसा नहीं कि हम 2022 में एग्ज़ाम दे रहे हैं और 2015 का इंडेक्सेस और 2010 का इंडेक्सेस देख के हम एग्जामिनेशन हॉल में चले जाएंगे, तो ये बात तो वही हो गई भाई कि आ बैल मुझे मार, है ना। फिर स्कीम्स जो है वो हमारी आ, जो भी स्कीम्स है, जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं, जो सेंट्रल स्कीम्स हो या स्टेट स्कीम्स हो, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। डेफिनेटली बिहार से रिलेटेड स्कीम्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। जो ऐप्स रिलेटेड हैं बिहार गवर्नमेंट से और सेंट्रल गवर्नमेंट से, वो इम्पॉर्टेंट हो जाने हैं। और NITI Aayog, planning commission, planning commission को ही अभी नया नाम दिया गया है नीति आयोग, ये सारी चीज़ें हम पिछले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। फिर बैंकिंग स्कीम्स आपको पढ़ जाना है, क्या क्या सी आर आर क्या होता है, एस एल आर क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट क्या होता है, बैंक रेट क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें, क्रिप्टो करेंसीज क्या होती हैं, हार्ड मनी क्या होता है, सॉफ्ट मनी क्या होता है, शेयर मार्केट से रिलेटेड चीज़ें पढ़नी है, तो ये हमने इकोनॉमी पार्ट में कवर किया है। Last but not the least, यहाँ से आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी से क्वेश्चंस आपको पढ़ के जाने हैं, रिवाइज करके जाने हैं, हम सब साथ में करेंगे, don't worry. और इसमें जो सीआरआर का रेट अभी क्या है, बैंकिंग रेट क्या है, एसएलआर रेट क्या है, ये सारी चीज़ें हम रिसेंट जो है वो सारी चीज़ें हम रिवाइज करके जाएंगे। ये सब हमने देख लिया। सबसे लास्ट में हम आते हैं करंट अफेयर्स पे। यहाँ से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जा सकते हैं, जैसा कि आप आने वाले हर एक एग्जाम्स में आप देखते चले आ रहे हैं और आने वाले एग्जाम्स में भी करंट अफेयर्स के वेटेज जो है ना वो काफ़ी रहने वाले हैं गाइस। तो यहाँ पे एटलीस्ट वन ईयर का करंट अफेयर्स पढ़ के जाना है। अब बात हो जाती है सोर्स की कि कहाँ से पढ़ना है, तो ये मैं डेफिनेटली आपसे शेयर करने वाली हूँ, लेकिन नेक्स्ट स्लाइड्स में यहाँ पे हम मिक्स नहीं करेंगे। अभी तक जो 2010-2015 में क्वेश्चंस बने हैं ना, वो अवार्ड्स एंड स्कीम्स से क्वेश्चंस काफ़ी बने हैं, नोबेल प्राइज़ से क्वेश्चंस बने हैं, जिसको पद्म भूषण और पद्म विभूषण कितने लोगों को मिला, कब मिला, यहाँ से क्वेश्चंस बने हैं। और ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं और उनके जो रिसेंट हेड हैं वो वहाँ से क्वेश्चंस बनाते हैं। फिर बात आती है करंट नेशनल इवेंट्स की और इंटरनेशनल इवेंट्स की, ये सारी चीज़ें हम कंप्लीट करेंगे। ऐप्स एंड पोर्टल्स जो है डेफिनेटली ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं, स्पेस से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं, डिफेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, राइट।
अब यहाँ पे बात होगी मैथ्स की, जिससे 25 क्वेश्चंस बन के आते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनका मैथ्स पोर्शन काफ़ी वीक होता है और उनके हिसाब से तो भाई मैथ्स पूछते ही क्यों हो, ऐसा वाला हाल होता है, राइट। तो इसमें हमें कुछ करना नहीं है, हमें बस यही करना है, कैसे क्या करना है वो सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे यहाँ पे। ये सारे के सारे टॉपिक्स हैं जिसमें time and distance, time and work, boat and steams and pipe and cisterns, average, decimal fractions, percentage और प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं। फिर असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में सीरीज भी मैथ्स में ही आपको आता है और रीजनिंग में भी आता है। सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आप याद रख लीजिए कि प्रीवियस ईयर जो दो साल के एग्जाम्स हैं ना, उसके क्वेश्चंस पहले आपको मैथ्स के देख के जाने हैं, राइट। अब बात आती है कि हमारी प्लानिंग क्या है, हम आगे कैसे क्या एग्जीक्यूट करने वाले हैं, कैसे हमारी चीज़ों में क्या इंक्लूड करने वाले हैं, हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, हमारी STRATEGY क्या होनी चाहिए, दिन भर में कितने आवर्स पढ़ने हैं, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। मैं आपके लिए कोई भगवान बन के यहाँ नहीं बैठी हुई हूँ, परफेक्ट टीचर बन के मैं यहाँ नहीं बैठी हुई हूँ। I am here only to help you, to suggest you. जितना आपको अच्छा लगता है आप उतना ही इम्प्लीमेंट करेंगे। बिल्कुल भी किसी चैनल, किसी के भी बोलने पे प्रेशर में आके आप अपनी प्रिपरेशन नहीं करेंगे, क्योंकि किसी का रीजनिंग अच्छा है, किसी का मैथ्स अच्छा है, तो आपको किस पे ज़्यादा टाइम देना है वो आपको पता है। बिल्कुल भी मेरे हिसाब से आपको अपने सब्जेक्ट्स पे टाइम देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक छोटा सा प्लान मैं आपके पास लेके आई हूँ, वो एक बार देख कर जाइए। इसमें आपको क्या करना है, आपकी प्लानिंग होनी चाहिए कि दिन भर में आपको हर एक सब्जेक्ट टच करना है। सबसे पहले तो मैं, चलो ये अक्टूबर मंथ चल रहा है guys, and October I think this is tenth October, और हमें अपनी प्रिपरेशन ऐसे करनी है कि तीस अक्टूबर तक हमारी पूरी की पूरी तैयारी हो जाए। अब आप पूछोगे कैसे, तो इसमें हम चलते हैं रीजनिंग की तरफ। रीजनिंग के लिए मैंने आपको कितने दिन दे दिए, थ्री डेज दे दिए। मैथ्स के लिए मैंने आपको दे दिए कितने दिन हमारे पास है टोटल, हमारे पास टोटल कितने दिन है, आपको ट्वेंटी डेज बाकी है। मैं नवंबर की बात नहीं कर रही, मैं सिर्फ अक्टूबर की बात कर रही हूँ। तो मैथ्स को मैंने आपको दे दिए five days, right. Current affairs की बात मैं बाद में करूँगी, अलग तरीके से करूँगी। करंट अफेयर्स हम साथ-साथ लेकर चलेंगे। फिर हम बात कर लेते हैं लूसेंट के बुक की। अब आप सोचेंगे कि मैं हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, साइंस की बात क्यों नहीं कर रही हूँ, मैं लूसेंट के बुक की बात क्यों कर रही हूँ। तो मैं आपको यहाँ पे इन सब चीज़ों को क्लियर करना चाहती हूँ। ये बुक जिसने पढ़ लिया ना, उसके क्वेश्चंस नहीं रुकते हैं। कुछ क्वेश्चंस डायरेक्ट अगर आप नहीं बना पा रहे हो तो आप उसको एलिमिनेशन मेथड से डेफिनेटली सॉल्व कर पाओगे।
तो हर एक सब्जेक्ट के लिए, हिस्ट्री के लिए अगर आप सही ढंग से पढ़ते हो तो दो दिन काफ़ी है। साइंस के लिए अगर आप सही ढंग से पढ़ते हो तो आपके लिए थ्री डेज़ काफ़ी है। एंड ज्योग्राफी के लिए अगर आप सही ढंग से पढ़ते हो तो कितने दो दिन मैं आपको इसके लिए भी देती हूँ, राइट। और इसके बाद हमारी बात रह गई पॉलिटी के लिए, है ना, पॉलिटी के लिए एंड मिसलेनियस के लिए। तो मैं आपको यहाँ पे चीज़ें शेयर करना चाहती हूँ। हमारे चैनल A9 Education पे हमने जो इस हिस्ट्री का वीडियो डालना है, जो एक दो दिन में मैं आपको वीडियो अपलोड करूँगी, अगर आपने उसको नहीं भी पढ़ा है, आपने लूसेंट नहीं भी पढ़ा है, क्राउन नहीं भी पढ़ा है, आप सिर्फ इसको देख के जा रहे हैं ना, तो क्वेश्चंस आपके यहीं से बनेंगे। आप किसी भी प्रैक्टिस सेट को उठा के क्वेश्चंस बना के देख लीजिए। तो टोटल आपको तीन से चार घंटे देने हैं और आपने इसको रिवाइज कर लिया। फिर आपको क्या करना है, चार से पाँच सौ क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस कर जाने हैं। तो ये जो मैंने आपको STRATEGY बताया, अगर आप इसको नहीं भी फॉलो करते हैं और सिर्फ और सिर्फ आप वर्किंग हैं, आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, तो आप इस हिस्ट्री वीडियो को देख के जाइए। पॉलिटी का जो हमने वीडियो डाला है ये भी चार से पाँच घंटे का टोटल का टोटल तीन वीडियो है, तो ये आप देख के जाइए। हिस्ट्री और पॉलिटी का मैंने आपका सॉल्यूशन आपको दे दिया। अब बात आती है साइंस की। तो साइंस में मैं फिजिक्स की वीडियो, केमिस्ट्री की वीडियो एंड बायोलॉजी की वीडियो, पूरा का पूरा पेपर जो है ना, पूरे जितने पेजेस हैं लूसेंट के वन बाय वन सारे लाइंस मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। और कौन-कौन सा टॉपिक है वो जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं बीपीएससी में भी और बिहार के किसी भी एग्जाम में, वो सारी चीज़ें मैं बताने वाली हूँ। तो ये सारी चीज़ें आप मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, वन बाय वन अगर आपको पढ़ना है तो आप ये वाला STRATEGY भी साइड से फॉलो कर सकते हैं। तो हिस्ट्री, पॉलिटी, साइंस मैंने यहाँ पे आपका कवर कर लिया। ज्योग्राफी का मैंने नोट्स ऑलरेडी बना रखा है, बट सॉरी कि मैं लेट हूँ, थोड़ा डिले हो गई, लेकिन वो वीडियो भी आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। और मिसलेनियस के लिए हम, अ, रोज़ का हंड्रेड टू हंड्रेड क्वेश्चंस डालेंगे, वो आप देखना ज़रूर। और जो लूसेंट में और क्राउन पब्लिकेशन में जो बॉक्सेस हैं ना, वो तो आप देख कर ही जाइएगा, राइट। सोर्सेज तो मैंने यहीं पे आपसे कवर कर लिया, ठीक है। चलो एक बार और डिस्कस कर लेंगे। मैं यहाँ पे सोर्सेज आपको बताना चाह रही हूँ कि A9 Education से आपको हिस्ट्री, आप किसी भी चैनल पे ट्रस्ट करते हैं, आप वहाँ से हिस्ट्री, पॉलिटी, मैं मेरा जानती हूँ इसलिए मैं मेरी चीज़ें डिस्कस कर रही हूँ कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी का जो वीडियो है आप यहाँ इसको डेफिनेटली देख के जा सकते हैं। आपको फिर लूसेंट और क्राउन पब्लिकेशन की बुक देख के जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
और साथ ही साथ साइंस के वीडियो भी आप देख के जा सकते हैं। आपको सोर्सेज में रखना है, साइड बुक में रखना है लुसेंट एंड क्राउन पब्लिकेशन की बुक। बिल्कुल भी इधर उधर नहीं करना है, दिमाग को ये नहीं सोचना है कि हम दस जगह से पढ़े। यार दस जगह से नहीं पढ़ना है, दो जगह से ही, दो सोर्सेज से ही पढ़ना है, लेकिन दस बार पढ़ना है ताकि आपके क्वेश्चंस आपके गलत ना हो। क्योंकि एग्जाम्स में ज़्यादातर आप देखोगे कि आते हुए क्वेश्चंस, पढ़े हुए क्वेश्चंस ही गलत हो जाते हैं। तो ये तो सोर्स हमने देख लिया। अब आ, बात आती है रीजनिंग और मैथ्स के लिए क्या करें। इतने कम टाइम में पता नहीं, मुझे तो नहीं लगता कि आपको कोई बुक नया नया खरीदना चाहिए और उसको प्रैक्टिस करना चाहिए। अगर थोड़ा सा भी आप maths and reasoning tenth basis पर भी जानते हैं मैथ्स को, तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्लस में जो आपका किरण पब्लिकेशन की जो बुक आती है, आपको ये बिल्कुल भी बेस्ड रहता है प्रीवियस ईयर पे, इसके क्वेश्चंस आप बना जाइए। और साथ ही साथ अगर आपके पास बैंकिंग की कोई बुक है, प्रैक्टिस सेट है, तो वो आप बना जाइए मैथ्स के लिए, इतना काफ़ी है। उसके बाद आपको क्या करना है, आप खुद सोचो ना, प्रॉफिट एंड लॉस से आना है एक मार्क्स का क्वेश्चन, क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं रहने वाला है, लेकिन हम बनाने के लिए बैठे हैं प्रॉफिट एंड लॉस के हज़ार क्वेश्चंस। अब हम चार दिन तक प्रॉफिट एंड लॉस ही पढ़ रहे हैं भाई, तो हम दूसरे सब्जेक्ट्स का भी पढ़ेंगे। परसेंटेज के क्वेश्चंस आने हैं एक से दो, टॉपिक उतना हार्ड नहीं है, लेकिन हम इसके हज़ार क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, अलग अलग बुक से सॉल्व कर रहे हैं और हम खुश हो रहे हैं कि नहीं प्रॉफिट तो मेरा हो गया, परसेंटेज तो मेरा हो गया, लेकिन क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, आपके दो तीन चार दिन ऐसे ही बर्बाद चले जाने हैं। उससे अच्छा है कि आप प्रैक्टिस सेट्स बनाओ ना, रोज़ के रोज़ हर एक सब्जेक्ट हर एक टॉपिक को सेलेक्ट कर लो। तो ये चीज़ें रह गई। फिर बात आती है रीजनिंग की। रीजनिंग के लिए भी मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि प्रीवियस ईयर बेसिस पे आप जो आपका सैंपल पेपर होना चाहिए वो होना चाहिए, और साथ ही साथ ज़्यादा नहीं, दो से तीन घंटे का वीडियो मैं आपके लिए शॉर्टकट ट्रिक लेके आऊँगी और सारे टॉपिक्स वाइज जो जो फार्मूलाज होते हैं, जो शॉर्टकट ट्रिक्स होते हैं मैथ्स के भी एंड रीजनिंग के भी, वो सारी चीज़ें हम आपके साथ कवर करेंगे। तो ये सारे सोर्स आपको बनाने हैं। और स्पेशली करंट अफेयर्स की बात अगर मैं आपसे करूँ तो करंट अफेयर्स में आपकी चॉइस है कि आप प्रतियोगिता दर्पण को फॉलो करते हैं या आप एडुटेरिया को फॉलो करते हैं या आप स्पीडी को फॉलो करते हैं, लेकिन आपको टॉपिक्स मैंने बता दिए हैं कि आपको कैसे क्या पढ़ना है एंड डेफिनेटली वो सारे के सारे टॉपिक्स हम A9 Education पे कंप्लीट करने वाले हैं। अब बात आती है सजेशंस की। मैं आपको ज़्यादा फालतू सजेशंस नहीं देना चाहूँगी, फ़िलहाल इतना सजेशंस देना चाहूँगी कि गाइज़ हमारे पास 24 आवर्स होते हैं, सबके पास इतने ही टाइम होते हैं, जिसमें अगर 12 घंटे भी आप अपनी चीज़ों के लिए निकाल लेते हो, आप ऑफिस जाते हो, आप कॉलेज जाते हो, आप कुछ भी करते हो, no matter what you are doing, 12 hours is enough, right? 12 hours नहीं, चलो 15 आवर्स ले लो। 15 आवर्स के बाद भी आपके पास कितना बच जाता है, तो 9 आवर्स बच जाते हैं। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ आपको टू आवर्स करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए बोल रही हूँ, जो कि आपको मॉर्निंग में पढ़ लेना चाहिए। क्यों? तो ये आपका बिहार के हर एक एग्ज़ाम में आपको साथ आएगा, कंप्लीट करवाएगा और बीपीएससी के लिए भी आपसे इम्पॉर्टेंट है। और करंट अफेयर्स में आपको बिहार करंट अफेयर्स भी इंक्लूड करना है एंड करंट अफेयर्स भी इंक्लूड करना है। आप स्पीडी सेलेक्ट कर लो या एडुटेरिया सेलेक्ट कर लो, राइट। अब जो बचे हैं सेवन आवर्स, उसमें से रोज़ एक सेट बनाइए और ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप मेरे चैनल पे ट्रस्ट करते हैं तो आप एक दिन में हिस्ट्री का वीडियो देख जाइए, एक दिन में पॉलिटी का वीडियो देख जाइए, एक दिन में आपको साइंस का वीडियो, फिजिक्स का वीडियो देख जाइए। तो ऐसा करके आप प्रिपेयर कर सकते हैं। अब जैसे सपोज इसमें आप एक चीज़ आप और ऐड कर सकते हैं कि मान लो कि मैंने जो हिस्ट्री का वीडियो बनाया वो हिस्ट्री का वीडियो आपने देख लिया। अब उस हिस्ट्री के वीडियो को देखने के बाद आपको क्या करना है, फटाक से आपने क्या किया कि लूसेंट का बुक ओपन किया एंड लूसेंट के बुक को ओपन करके ऊपर ऊपर आपने हिस्ट्री देख लिया। आप जब वीडियो देखने के बाद जब लूसेंट के बुक को देखेंगे ना तो लगेगा नहीं ये सारी चीज़ें तो पढ़ी हुई है। ये सिर्फ एक दिन का काम है और उसके बाद जब भी आपका मन होता है आप इस चैनल पे जितने भी क्वेश्चंस हम डालेंगे उन सारे क्वेश्चंस को आप सुनिए, आपका रिवीजन हो गया और फिर आप रोज़ के क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। तो इससे ज़्यादा सजेशन मैं आपको क्या दे सकती हूँ, फ्री का सजेशन तो सब देते हैं, फालतू का सजेशंस तो हमें मिलता ही रहता है, लेकिन सजेशंस आप उतना ही अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट कीजिए जो आपके काम आने वाला है। आई होप गाइज मैंने सारी चीज़ें यहाँ पे बहुत अच्छे से कवर करी होंगी और इससे रिलेटेड मैं कोई भी क्वेश्चंस कोई भी क्वेश्चंस मैं बोल रही हूँ इससे रिलेटेड अब आगे मैं कोई भी STRATEGY बेस्ड वीडियोस नहीं लाने वाली हूँ। अब मैं जो वीडियो लेके आऊँगी वो प्रिपरेशन के बेसिस पे लेके आऊँगी, वो सब्जेक्ट वाइज लेके आऊँगी। तो बने रहिए A9 Education के साथ। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे सो that कि आने वाले हर एक वीडियोज़ आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। कोई भी सजेशंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हमारी तरफ से कोई भी हेल्प चाहिए तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है। Thank you so much.